ये दृश्य है थाना रिफाइनरी क्षेत्र की ओंकारेश्वर कॉलोनी के उस मकान का जिसमें लगी आग ने दो मासूम समेत चार लोगों की जिंदगी को डाल दिया खतरे में। लेकिन समय रहते मदद मिल जाती तो शायद ऐसा नहीं होता। हम आपको बता दें कि ओंकारेश्वर कॉलोनी निवासी विनोद गुप्ता अपने परिवार के साथ मकान में रहते हैं। मकान के ऊपरी हिस्से में हरिराज अपनी पत्नी सुमन और 2.5 और 1.5 साल की बच्ची के साथ किराए पर रहते हैं। रात लगभग 2:30 बजे घर के मुख्य दरवाजे के समीप अचानक शाॅर्ट सर्किट होने से आग लग गई। इस आग से वहां खड़ी स्कूटी और बाइक सीढ़ियों के नीचे धू धू कर जलने लगी। आग की लपटें ऊपर तक पहुंचने पर किराएदार हरिराज और उनका परिवार घबरा उठा। इस आग से बचने के लिए हरिराज अपनी बच्चियों और पत्नी समेत सीढ़ी के रास्ते ऊपर जाने का प्रयास करने लगे। इसी प्रयास में उनका पूरा परिवार आग की लपटों में बुरी तरह झुलस गया। शोर सुनकर आसपास के रहने वाले पड़ोसियों ने पहले 100 डायल, फिर थाना रिफाइनरी के साथ साथ फायर ब्रिगेड को आग लगने की सूचना दी, मगर अफसोस कई घंटे बीत जाने के बाद भी उनकी मदद के लिए मौके पर कोई नहीं पहुंचा। पड़ोसियों ने आग बुझाते हुए परिवार के झुलसे सदस्यों को अस्पताल भर्ती कराया, जहां दो मासूम समेत दंपत्ति की दशा गंभीर होने पर उन्हें आगरा रेफर कर दिया गया। सभी को इस बात का रोष था कि वक्त पर सूचना दिए जाने के बावजूद 100 डायल, थाना रिफाइनरी पुलिस और दमकल विभाग सोता रहा। यदि इन तीनों में से कोई भी समय रहते हुए पहुंच जाता तो दो मासूमों समेत उनके मां बाप को बचाया जा सकता था। इस घटना के बारे में मकान स्वामी ने जानकारी दी। क्या कुछ देखा या क्या कुछ चल रहा था?
काफ़ी तेज आग जल रही थी, उसे बुझाने के लिए फिर पड़ोस में से पानी लिया, उसे बुझाया।
तो कितनी देर में आग काबू पा लिया आप लोगों ने?
लगभग 20 मिनट करीब लगे।
ना पुलिस पहुंची और ना फायर ब्रिगेड?
पुलिस भी नहीं पहुंची ना फायर ब्रिगेड आई।
जबकि सूचना दी थी आपने?
हाँ, फोन किया था।
फोन किया था? एड्रेस भी दिया उन्होंने?
हाँ, एड्रेस भी लिया था।
क्या कहा कि अभी आ रहे?
आने की बोला था लेकिन नहीं आए।
नहीं आए। क्या कुछ नुकसान हुआ है?
नुकसान, एक मोटरसाइकिल जल गई पूरी तरह से, एक स्कूटी जल गई, दो साइकिल जल गई।
मोटरसाइकिल जल गई। बाकी फिर आग पर काबू कैसे पाया आपने?
हमारे पड़ोसी है आकाश वर्मा, मुकेश वर्मा जी, ये लोग आए, इन्होंने जो है जैसे तैसे करके आग बुझा के हमारी जान बचाई। हम लोग ना पुलिस आई, पुलिस के भरोसे तो सर हम लोग मर गए होते।
लेकिन ना तो फायर ब्रिगेड आई ना पुलिस आई। कोई
इन लोगों की कृपा है, पड़ोसी हमें निकाल लाया सर। हम आपके सामने। विनोद गुप्ता।
गुप्ता जी, क्या रहा कल रात को, क्या क्या कुछ घटना?
रात को 1:30 बजे हम लोग सो रहे थे और आग लग गई सर, पता ही नहीं चला। हमने काफ़ी चिल्लाया, पड़ोसी लोग आए, पुलिस को फ़ोन लगाया हमने 100 नंबर पे। कई बार फ़ोन लगाने के बाद एक बार बातचीत भी हुई, उन्होंने आश्वासन दिया अभी आ रहे हैं हम, अभी तक नहीं आया।
रात को बात कितने बजे आग लगी है?
रात को बात हुई, आग लगी करीब 1:30 बजे सर, 1:30 1:45 बजे।
क्या लगता है कैसे लगी है आग?
ये सब पार्किंग वगैरह जो है इसका तार से हुआ स्पार्क शॉर्ट।
शाॅर्ट सर्किट हो गया। कोई झुलसा भी है? कोई
4 आदमी झुलस गया है सर।
कौन कौन है?
एक हरिराज है, उनकी वाइफ है सुमन, और उनके 2 बच्चे छोटे छोटे,
कौन ये किराए पर रहते हैं उनका?
वो किराए पर रहते हैं।
तो क्या निकलने का प्रयास कर रहे थे झुलसे?
और निकलने का प्रयास कर रहा था,
तो क्या हालत है उनकी?
हॉस्पिटलाइज है वो अभी इस समय,
हालत गंभीर है।
गंभीर है।